तरबूज तो हम सभी खूब खाते हैं। गर्मियाँ आते ही लाल लाल मीठा मीठा तरबूज सभी को बहुत पसंद होता है। और हो क्यों ना, क्योंकि ये शरीर में पानी की कमी को पूरा करता है। गर्मियों में बहुत ज़रूरी होता है तरबूज खाना। हम सभी तरबूज तो खा लेते हैं, लेकिन इसके छिलके को फेंक देते हैं। तो मैंने इससे पहले भी छिलके की टूटी फ्रूटी की रेसिपी शेयर की थी। आज मैं आपके साथ बहुत ही नई रेसिपी लेकर के आई हूँ। आपने इमेजिन भी नहीं किया होगा कि इसके छिलकों से आप इतनी बढ़िया रेसिपी बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तरबूज के छिलके बचे हैं, तो हमें इनके रेड वाले पार्ट को अलग करने की ज़रूरत नहीं है। अगर बहुत ज़्यादा रेड वाला पार्ट है तो थोड़ा अलग कर दीजिए, थोड़ा बहुत है तो चल जाएगा। अब हम इसके जो ग्रीन वाला हिस्सा है, यानी कि जो इसका छिलका है, इस परत को हमें अलग करना है। तो इसको अलग करने के लिए या तो आप इस छिलके को उल्टा करके इस तरह से इसके छिलके को अलग कर सकते हैं, या जो दूसरा तरीका है उसके लिए आप छिलके को सीधा रखिए और डायरेक्टली इसको आप इस तरह से काट दीजिए। तो इसी तरह से हम सारे छिलकों का ग्रीन पार्ट अलग कर लेंगे और इनको हम इस तरह से काट लेंगे। तो आप मोटा या छोटे-छोटे टुकड़ों में कैसा भी आप काट सकते हैं। तो मैं इसको थोड़ा रफली काट लेती हूँ। तो चलिए इसी तरह से हम सारे टुकड़े कर लेते हैं। तो लीजिए, हमने सारे इस तरह से टुकड़े कर लिए हैं। अब लेंगे हम मिक्सी का जार और उसमें हम इन टुकड़ों को डालेंगे और अब हम इन टुकड़ों को अच्छे से पीस लेंगे। तो आपको इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी तरबूज में या छिलकों में पानी की मात्रा ज़्यादा होती है। तो चलिए हमने इसको अच्छे से पीस लिया है और इसको हम अलग बोल में निकाल लेते हैं। अब चलते हैं हम गैस की तरफ। तो यहाँ पर हमने रखी है कढ़ाई, आप कोई सी भी कढ़ाई यहाँ पर ले सकते हैं और हम सारे पिसे हुए मिश्रण को कढ़ाई में डाल देंगे और इसको हम अच्छे से गर्म होने तक पकाएंगे। तो ये गर्म हो चुका है, आप देख सकते हैं। तो अब हमें इसको जब तक पकाना है जब तक कि ये थोड़ा सा ड्राई नहीं हो जाता, क्योंकि अभी इसमें पानी की क्वांटिटी ज़्यादा है। तो लगभग हम इसको दो तीन मिनट तक चलाएंगे। दो तीन मिनट में ही इसकी पानी की क्वांटिटी काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं कि पहले से ये काफ़ी ड्राई हो गया है। जब आपको लगने लगे कि इसका पानी कुछ हद तक कम हो गया है, तब हम इसमें डालेंगे चीनी। तो यहाँ पर मैं लगभग डेढ़ कप चीनी डाल रही हूँ। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं, बट इतनी चीनी परफेक्ट है। अब हम चीनी को अच्छे से मेल्ट होने देते हैं। अब जैसे ही चीनी मेल्ट होगी, ये मिश्रण फिर से गीला हो जाएगा, क्योंकि जो चीनी है वो चाशनी में कन्वर्ट होती है, तो इसमें पानी की क्वांटिटी फिर से ज़्यादा लगने लगती है। तो आप देख सकते हैं ये फिर से गीला हो गया है। तो अब हमें इसको फिर से उसी स्टेज तक पकाना है जब तक कि ये पहले जैसा ड्राई नहीं हो जाता। तो चलिए अब हम इसको पकने देते हैं और धीरे-धीरे इसमें ट्रांसपेरेंसी आना शुरू हो जाएगी।
तो आप देख सकते हैं कि ये इसमें थिकनेस आ गई है और एकदम ट्रांसपेरेंट हो गया है। तो मैं यहाँ पर आपको बता दूँ कि मैं तरबूज के छिलकों का जैम बनाने वाली हूँ। तो अब हम इसमें डालेंगे दो इलायची का पाउडर, इससे जैम में बहुत बढ़िया फ्लेवर आएगा। और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच नींबू का रस। आप यहाँ पर नींबू रस की जगह साइट्रिक एसिड भी डाल सकते हैं, जिससे जैम जो है काफ़ी लंबे समय तक ख़राब नहीं होता है और इसमें हल्का सा खट्टापन भी आ जाता है। तो आप दोनों में से कोई भी चीज़ डाल सकते हैं। तो नींबू का रस ईजिली मिल जाता है, तो यहाँ पर मैंने नींबू का रस ऐड किया है। और अब हम इसमें डालेंगे चार पाँच बूंद रेड फ़ूड कलर। तो अगर आपके पास फ़ूड कलर नहीं है तो आप यहाँ पर चुटकी भर हल्दी भी डाल सकते हैं। अगर नहीं डालना चाहते तो आप कलर को स्किप भी कर सकते हैं, तब भी बहुत बढ़िया कलर आ जाता है। अब हम इसको लगातार तीन से चार मिनट तक पकाएँगे, जब तक कि एकदम ड्राई नहीं हो जाता और इससे पानी की क्वांटिटी बिल्कुल कम नहीं हो जाती। तो चलिए इसको हम मीडियम फ्लेम पर अच्छे से पका लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि जैम काफ़ी ड्राई हो गया है और इससे पानी की क्वांटिटी बिल्कुल ख़त्म हो गई है। अब इसको चेक करने के लिए यहाँ पर मैं आपको दो तरीके बता रही हूँ, जिससे आप बिल्कुल अच्छे से समझ पाएँगे कि हमारा जैम बिल्कुल परफेक्टली पक गया है या नहीं। तो पहला जो चेक करने का तरीका है उसके लिए आप क्या करिए कि स्पैचुला से इस तरह से एक लाइन बनाइए और आप देखेंगे कि बीच में बिल्कुल भी पानी है या जो चाशनी है नहीं आ रही है। देखिए मैं फिर से दिखा देती हूँ, बिल्कुल क्लीन है, कहीं पर भी आपको चाशनी नहीं मिलेगी। और जो दूसरा तरीका है उसके लिए इस तरह से एक प्लेट लीजिए और वहाँ पर आप जैम को रखिए, डालिए और प्लेट को आप तिरछा करिए तो आप देखेंगे साइड में कहीं भी आपको चाशनी या पानी नज़र नहीं आएगा। इसका मतलब है कि जैम हमारा परफेक्टली पक गया है। तो चलिए अब हम जैम को ठंडा होने देते हैं। तो जैम जो है बहुत अच्छे से ठंडा हो चुका है और अब हम इसको भर लेंगे कांच के कंटेनर में। तो मेरे पास जैम की ही एक शीशी है तो मैं इसी में जैम को भर लेती हूँ। ये जो जैम है बहुत ही टेस्टी लगता है। आप लोग सोच रहे होंगे तरबूज के छिलकों का है, कैसा लगेगा, बट रियली गाइस बहुत टेस्टी लगता है। जैसे टूटी फ्रूटी इसकी बहुत अच्छी लगती है, वैसे ही जैम भी बहुत अच्छा लगता है। तो कई बार तरबूज आता है, एक आध बार आप इस तरह से जैम बना करके ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको इसको ब्रेड में लगा करके दिखाती हूँ। तो यहाँ पर मैंने ली है दो ब्रेड। तो चलिए अब हम जैम लगा लेते हैं। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल जैम की तरह ये लग रहा है, टेस्ट में भी बहुत अच्छा है। मैं ये नहीं कहूँगी कि जो मिक्स फ्रूट जैम आता है उसका अलग टेस्ट होता है, ये अपने आप में अलग ही टेस्ट का है, लेकिन इसका टेस्ट बहुत बहुत अच्छा है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। हर चीज़ का अपने आप में एक फ्लेवर होता है, टेस्ट होता है। तो इस तरह से आप इसको लगाइए और इसका एंजॉय करिए। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.